नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल navneet talks में। बच्चों, आज हम देखेंगे हरिहर काका पाठ का चौथा और अंतिम भाग। कक्षा दसवीं में जो पूरक पाठ्य पुस्तक है जिसका नाम है संचयन भाग दो, उस पुस्तक का ये पहला पाठ है और इस पाठ से संबंधित पहले तीन भाग हम देख चुके हैं। तीसरे भाग में हमने देखा था कि हरिहर काका को बहुत ही बुरी अवस्था में ठाकुर बारी से बरामद कर लिया गया। तो आइए देखते हैं इसके बाद क्या होता है। हरिहर काका की घर वापसी और उनकी सुरक्षा। अब तीनों भाई जो थे वो हरिहर काका को लेकर वापस घर आ गए थे, लेकिन उन्हें उनकी सुरक्षा की चिंता थी। अब आइए देखते हैं उनकी सुरक्षा के लिए उनके भाई क्या करते हैं। काका पुनः अपने भाइयों के परिवार के साथ रहने लगे। अब वे दालान में नहीं, घर के अंदर रहते थे। सुरक्षा कारणों से उन्हें अब दालान में नहीं रखा जा रहा था, बल्कि उन्हें घर के अंदर सुरक्षित रखा जा रहा था। उन्हें किसी बहुमूल्य वस्तु की तरह रखा जा रहा था। अब हरिहर काका की देखभाल किसी कीमती वस्तु की तरह की जा रही थी और उन्हें सुरक्षित घर के अंदर रखा गया था। उनकी सुरक्षा के लिए रिश्तेदारों को बुला लिया गया। आसपास जो भी रिश्तेदार थे इनके, उनको भी बुला लिया गया। हथियार भी जुटाए गए। हो सकता है हथियारों की भी ज़रूरत पड़े, इसलिए हथियार भी जुटा लिए गए। 24 घंटे पहरा दिया जाने लगा। 24 घंटे कोई ना कोई हरिहर काका की सुरक्षा में पहरा देता रहता। किसी ज़रूरी काम से काका को यदि गांव से बाहर जाना होता, चार पांच लोग हथियार के साथ उनके आगे पीछे रहते। यदि किसी काम से काका गांव के बाहर जाते तो हमेशा उनके साथ उनकी सुरक्षा के लिए चार पांच लोग हथियार लेकर उनके साथ रहते थे। रात में भी उन्हें घेर कर सोते। सोते समय भी उन्हें अकेला नहीं छोड़ा जाता था। सभी लोग उनके आसपास सोते थे। आधे लोग रात में सोते, बाकी के लोग जागकर पहरा देते। कुछ लोग सो जाते थे और बाकी लोग जागकर पहरा दिया करते थे। तो आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है ठाकुर बारी का बदला हुआ माहौल। अब ठाकुर बारी का जो माहौल था वो पहले जैसा नहीं रह गया था, वहाँ का माहौल बदल चुका था। आइए देखते हैं वहाँ क्या बदलाव आए थे। ठाकुर बारी का दृश्य भी बदल गया था, वहाँ का माहौल बदल चुका था। खूंखार से दिखने वाले लोग ठाकुर बारी में आ गए थे और बहुत ही अजीब और खूंखार दिखने वाले जो लोग हैं वो ठाकुर बारी में अब नजर आ रहे थे। ऐसे लोगों को देखकर ही डर लगता था, लोग उन्हें देखकर डर जा रहे थे। गांव के बच्चों ने भी ठाकुर बारी जाना छोड़ दिया था। गांव के बच्चे जो दिन रात प्रसाद के लालच में ठाकुर बारी जाया करते थे, वो भी अब उस तरफ नहीं जा रहे थे। इस घटना को लेकर पहले ही लोग दो गुटों में बट गए थे। पहले ही हमने देखा था कि गांव के जो लोग थे वो दो वर्गों में बट गए थे। अब ये लोग क्या बातें कर रहे थे, सभी की इस घटना को लेकर अपनी अपनी राय थी। और ये जो घटना घटी थी इस पर सभी अपने अपने विचार दे रहे थे। वर्तमान स्थिति पर हरिहर काका की सोच। अब वर्तमान की जो स्थिति थी उस पर हरिहर काका क्या सोच रहे थे। काका अब सीधे साधे और भोले किसान नहीं रह गए थे। यहाँ पर इस तरह से परिस्थितियां बदल रही थी, लोगों का ऐसा ऐसा चेहरा हरिहर काका ने देखा था, अब वो पहले की तरह सीधे साधे और भोले किसान नहीं रह गए थे। वे अब चतुर और ज्ञानी हो गए थे। अब उनमें भी दुनियादारी की समझ आ गई थी, वो भी चतुर हो गए थे और ज्ञानी हो गए थे। वे भाइयों द्वारा दिया गया आदर और सुरक्षा का कारण जान गए थे। अब भाई जो उन्हें इतनी सुरक्षा दे रहे थे, इतना आदर सम्मान दे रहे थे, इस पर भी उन्हें शक हो रहा था और इसका कारण भी वो अच्छी तरह जानते थे कि भाइयों का क्या लालच है। काका जानते थे कि इसका कारण भाई भाई का संबंध नहीं है, आपसी जो खून का रिश्ता है ये आदर और सम्मान देने का कारण ये नहीं है, बल्कि उनकी जायदाद पाने का लालच है। भाइयों के मन में भी हरिहर काका की पंद्रह बीघे जमीन पाने का लालच है और इसे पाने के लिए ही वो इतना मान सम्मान दे रहे हैं और उनकी सुरक्षा कर रहे हैं। काका के पास खेत नहीं होते तो भाई पूछते भी नहीं। आज अगर हरिहर काका के नाम कोई भी संपत्ति नहीं होती तो शायद काका को कोई पूछता भी नहीं। ये काका अच्छी तरह से समझ चुके। गांव में कितने ही जायदादहीन भाई हैं जिन्हें कोई पूछता भी नहीं। अब गांव की अगर बात की जाए तो वहां पर कई ऐसे बूढ़े बुजुर्ग हैं जिनके नाम कोई संपत्ति नहीं है, घर वाले उनकी कोई इज्जत नहीं करते। ये काका अच्छी तरह देख चुके थे। हरिहर काका को सब कुछ साफ समझ में आने लगा। अब जो परिस्थितियां उनके आसपास घट रही थी उनको देख करके वो बहुत समझदार हो गए थे। कोई भी चीज होती तो उसे वो शक की दृष्टि से देखते और वैसे भी सब कुछ उन्हें अब साफ साफ दिखने भी लगा और समझ में भी आने लगा। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है महंत की चालाकी भी काका समझ गए थे। महंत कितना चालाक आदमी था ये तो काका पहले ही समझ गए। काका महंत की मीठी बातों की सच्चाई जान गए थे। महंत जो मीठी मीठी बातें काका के साथ कर रहा था इसकी सच्चाई वो अच्छे से जान गए थे। इसके पीछे महंत का क्या स्वार्थ है ये भी उन्हें समझ में आ गया था। ठाकुर जी के नाम पर महंत और साधु मौज उड़ा रहे थे। ठाकुर बारी में जो कुछ भी चल रहा था, महंत और साधु जो है वो किस तरह से ठाकुर बारी के नाम पर आराम से रह रहे थे ये भी उन्हें समझ में आ गया था। उन्हें धर्म और परमार्थ से कोई मतलब नहीं था। धर्म की बातें और परमार्थ, परमार्थ का मतलब है दूसरों की सहायता या मदद करने से उन्हें कोई मतलब नहीं था। निजी स्वार्थ के लिए साधु होने और पूजा पाठ का ढोंग कर रहे थे। ये सब करने के पीछे सिर्फ उनका निजी स्वार्थ था, अपना स्वार्थ छुपा हुआ था, इसीलिए वे साधु होने का ढोंग कर रहे थे और इतनी पूजा पाठ जो है वो ठाकुरबाड़ी में की जाती थी। ये सारी चीजें बस दिखावा थी। साधुओं के वेश में वे सभी लोभी और कुकर्मी थे। साधु का वेश उन्होंने धारण किया हुआ था, लेकिन उनका जो असली चेहरा था वो एक लोभी का था, उनमें लालच भरा हुआ था और कुकर्मी मतलब बुरे कर्मों में वो लिप्त थे। किसी भी तरह वे धन प्राप्त करना चाहते थे और जो भोले भाले गांव के लोग थे उनसे किसी भी तरह से वो धन प्राप्त करना चाहते थे। बिना परिश्रम के वे सभी आराम से रहना चाहते थे। उन्हें परिश्रम करने की आदत बिल्कुल नहीं थी, वे सिर्फ अपना जीवन आराम से काटना चाहते थे। अपनी सच्चाई को छुपाने के लिए ठाकुरबारी का सहारा लिया था और ये सारे काम जो हैं ये महंत और साधु ठाकुरबारी के आड़ में कर रहे थे। ठाकुरबारी के अंदर क्या कुछ हो रहा था अब हरिहर काका अच्छे से समझ गए थे। हरिहर काका का पक्का इरादा। अब हरिहर काका ने मन ही मन कुछ तय कर लिया था, कुछ इरादा कर लिया था। काका महंत और ठाकुरबारी की असलियत जान चुके थे। तय कर लिया कि महंत को अपने पास आने नहीं देंगे। अब उन्होंने ये तय कर लिया था ना तो वो महंत से मिलेंगे और ना ही उसे अपने पास आने देंगे। जीवित रहते अपनी जायदाद भाइयों को भी नहीं देंगे। अपने जीवित रहते तक वो अपनी जायदाद किसी को नहीं देंगे, यहाँ तक कि भाइयों तक को नहीं देंगे। काका समझ गए थे कि जायदाद दूसरे को देने के बाद कोई उन्हें पूछेगा भी नहीं, भाई भी उन्हें मान सम्मान नहीं देंगे और उनका बुढ़ापा दुख और कष्ट में बीतेगा। तो यहाँ पर उनके बुढ़ापे का सिर्फ एक ही सहारा है, ये उनकी पंद्रह बीघे ज़मीन, और जीते जी वो इस ज़मीन को किसी के नाम नहीं करेंगे। ये उन्हें अच्छे से समझ में आ गया था। अगर उन्होंने ऐसी गलती की तो उनका बुढ़ापा बहुत दुख और कष्ट में बीतेगा। आइए आगे देखते हैं। आगे है भाइयों का बढ़ता लालच और हरिहर काका को सलाह। अब भाइयों का जो लालच है वो बढ़ता जा रहा था। वो यही चाहते थे कि जल्दी से जल्दी हरिहर काका के पंद्रह बीघे ज़मीन उनके नाम हो जाए और इसीलिए वो हरिहर काका को कुछ सलाह दे रहे थे, कुछ एडवाइस दे रहे थे। आइए देखते हैं क्या सलाह है। भाई और रिश्तेदार लगातार काका को एक ही बात समझा रहे थे। भाइयों के साथ साथ जो बाकी के रिश्तेदार थे वो लोग भी काका को बार बार एक ही बात समझा रहे थे। काका को अपनी जायदाद अपने भतीजों के नाम लिख देनी चाहिए। भतीजे मतलब जो भाई के जो लड़के हैं उनके नाम उन्हें अपनी पंद्रह बीघे ज़मीन लिख देनी चाहिए। काका के ऐसा ना करने पर महंत हमेशा काका के पीछे पड़ा रहेगा। और उन्होंने ये बात काका को समझाने की कोशिश की कि आपके नाम अगर ज़मीन होगी तो ये महंत जो है वो हमेशा आपका पीछा करता रहेगा, हमेशा आपको परेशान करता रहेगा। काका के सुरक्षित रहने का केवल यही एक रास्ता है और काका तभी सुरक्षित रह सकते हैं जब वो अपनी ज़मीन अपने भाइयों या अपने भतीजों के नाम कर दे। हर समय लोग बस यही चर्चा कर रहे थे। घर के सभी लोग दिन रात यही चर्चा कर रहे थे कि हरिहर काका को अपनी ज़मीन अपने भाइयों को या भतीजों को दे देनी चाहिए। काका ने अपनी जायदाद किसी को देने से साफ मना कर दिया। काका ने बिल्कुल मना कर दिया कि ये संभव नहीं है। मरने पर भाइयों को उनकी जायदाद अपने आप ही मिल जाएगी। मरने के बाद अपने आप ही उनकी ज़मीन भाइयों के नाम हो जाएगी। महंत ने जो काका के अंगूठे के निशान सादे कागज़ पर ले लिए हैं उसके खिलाफ काका ने कोर्ट में मुकदमा कर दिया है। अब उन्होंने ये भी बता दिया कि महंत ने जो सादे कागज़ों पर काका के अंगूठे के निशान लिए हैं उसके लिए काका ने महंत के खिलाफ पहले ही कोर्ट में मुकदमा दायर कर दिया था। तो इतना समझाने के बाद भी काका जो है अपनी ज़मीन भाइयों को देने के लिए तैयार नहीं। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है भाइयों का बदला हुआ रूप। अब भाइयों का जो रूप है वो धीरे धीरे बदल रहा था। किस तरह से बदल रहा था? काका किसी भी हाल में भाइयों की बात नहीं मान रहे थे। भाई उन्हें समझाते समझाते थक गए। तब भाइयों ने काका को डांटना और दबाव देना शुरू कर दिया। बहुत समझाने के बाद भी काका ने जब भाइयों की बात नहीं मानी तो अब भाइयों ने काका को डांटना शुरू कर दिया और उनके ऊपर यह दबाव देना शुरू कर दिया कि वो अपनी ज़मीन भाइयों को दे दें। काका फिर भी राजी नहीं हुए, वो तैयार नहीं हुए। काका ने भाइयों से साफ कह दिया कि उनके जीवित रहते यह संभव नहीं है। उन्होंने कहा, जीते जी मैं ये नहीं करूंगा। एक रात भाइयों ने भी वही रूप दिखाया जो महंत और साधु संतों ने दिखाया था। अब एक रात भाइयों ने अपना असली रूप दिखा दिया, जिस तरह से महंत ने ठाकुर बारी में अपना असली रूप दिखाया। क्या किया उन्होंने, आइए देखते हैं। हरिहर काका को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। भाइयों का ये रूप देख करके हरिहर काका बिल्कुल आश्चर्यचकित रह गए। हरिहर काका को विश्वास नहीं हो रहा था कि उनके भाई जो है इस तरह से उनके साथ व्यवहार करेंगे। उनके सगे भाई उनके साथ ऐसा कैसे कर सकते। हरिहर काका के दिमाग में बस एक ही प्रश्न था कि उनके सगे भाई जिनके साथ उनका खून का रिश्ता है, इस तरह से संपत्ति के लिए उनके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। भाइयों ने भी काका से सादे कागजों पर अंगूठे का निशान लगाने को कहा। भाइयों ने भी बिल्कुल वैसा ही किया जैसा महंत काका के साथ कर चुका था। सादे कागज लाए गए और उस पर काका को अंगूठे का निशान लगाने को कहा गया। यदि काका ऐसा नहीं करेंगे तो वे काका को मारकर घर के अंदर ही गाड़ देंगे। भाइयों ने यह भी कहा कि काका अगर भाइयों की बात नहीं मानेंगे तो काका को यहीं मार डाला जाएगा और घर के अंदर ही ज़मीन में गड्ढा खोदकर उन्हें गाड़ दिया जाएगा। गांव वालों को इस घटना की कोई जानकारी नहीं थी। अब हरिहर काका के घर में ये क्या कुछ घट रहा था इसके बारे में गांव वाले बिल्कुल अनजान थे, किसी को नहीं पता था कि अंदर क्या हो रहा है। आइए आगे देखते हैं। अब भाइयों का ऐसा रूप देखने के बाद काका की स्थिति, इस सारी घटना के बाद काका की क्या स्थिति थी। काका को ऐसी स्थिति का अनुभव ठाकुर बारी में भी हो चुका। अब ये पहली बार नहीं था कि ऐसे लोग जिन पर काका का बहुत ज्यादा विश्वास है उन्होंने अपना असली रूप दिखाया हो। इस तरह का अनुभव उन्हें पहले भी महंत जी के साथ ठाकुर बारी में हो चुका था। काका ने सोचा कि चाहे मार ही क्यों ना दें, वे जमीन उनके नाम नहीं करेंगे। अब ये जो उनकी सोच थी अपनी जमीन भाइयों के नाम न करने की, भाइयों का ये रूप देखने के बाद ये चीज़ और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई कि अब किसी भी हालत में वो अपनी ज़मीन भाइयों को नहीं देंगे। काका गांव के कुछ लोगों को याद करने लगे जो जीवित रहते ऐसी गलती कर चुके थे। अब गांव में भी ऐसे बहुत सारे लोग थे जिन्होंने अपने जीते जी अपनी ज़मीन अपने लोगों को दे दी थी और बाद में उनकी स्थिति बद से बदतर हो गई थी। अब यहाँ पर इसी तरह के एक व्यक्ति के बारे में काका सोच रहे हैं। रामेश्वर काका के गांव का ही व्यक्ति था जिसकी मृत्यु हो चुकी थी। रामेश्वर की विधवा ने अपने पति की ज़मीन पति के भाइयों के नाम लिख दी। पति की मृत्यु के बाद जो उनकी विधवा थी उसने पति के भाइयों को ही पति की ज़मीन जो है वो दे दी थी। शुरू में रमेसर की विधवा को खूब आदर मिला। इस तरह से जमीन देने के लिए पहले तो लोगों ने उसका खूब आदर सत्कार किया, परंतु बुढ़ापे में उसे पूछने वाला कोई नहीं था। जैसे जैसे उसकी उम्र ढलने लगी, वो बूढ़ी होने लगी, उस वक्त उन्हें पूछने वाला कोई भी नहीं था और ना ही उनके पास अपनी कोई संपत्ति बची थी। दो वक्त का खाना जुटाना भी उसके लिए मुश्किल हो गया। दो समय का खाना भी बड़ी मुश्किल से उसे मिलता था। अंत समय में उसकी दुर्दशा देख गांव वाले भी कांप, और अंत समय में उसकी जो दुर्दशा हुई, उसकी जो हालत हुई, उसे देख करके गांव वाले भी कांपने लगे। हरिहर काका ने सोचा कि यदि उस विधवा ने अपनी जमीन दूसरों को नहीं दी होती तो उसकी मृत्यु तक परिवार वाले उसकी सेवा कर रहे होते। अब हरिहर काका यही सोचने लगे कि अगर उस विधवा ने अपने पति की जमीन अपने नाम रखी होती तो उसके जो परिवार वाले हैं उस जमीन के ही लालच में सही, लेकिन उसकी सेवा अंत समय तक करते। तो इस तरह से काका कुछ ऐसे लोगों के बारे में सोचने लगे जो अपने जीते जी अपनी संपत्ति दूसरों को दे चुके थे और बाद में उन्हें कष्ट ही मिला था। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है हरिहर काका का भाइयों के प्रति गुस्सा। अब यहाँ पर फिर से जो भाइयों ने अपना रूप दिखाया था उसको देख करके हरिहर काका भी बहुत ज्यादा गुस्से में आ गए। भाइयों का यह रूप देखकर काका गुस्से से खड़े हो गए। तुम सब मुझे मारना चाहते हो तो बेशक मार डालो। उन्होंने साफ साफ कह दिया, अगर मुझे मारना है तो मुझे मार दो, जीते जी मैं अपनी ज़मीन तुम्हें नहीं दूंगा। फिर से वही बात काका ने दोहराई। काका ने भाइयों से गुस्से में कहा, तुम सब भी ठाकुरबारी के महंत और पुजारियों से कम नहीं हो। अपने भाइयों को उन्होंने साफ साफ कह दिया कि ठाकुरबारी के जो महंत और पुजारी हैं तुम सब भी उन्हीं के जैसे। भाइयों का काका के प्रति गुस्सा। हरिहर काका का गुस्सा देखने के बाद जो भाई थे वो भी उन पर गुस्सा करने लगे। भाइयों ने काका से कहा कि हम भी देखते हैं कि तुम जमीन हमारे नाम कैसे नहीं लिखोगे। अब भाई जो है उन्होंने भी साफ साफ कह दिया कि तुम्हें किसी भी हाल में अपनी ज़मीन हमें देनी ही पड़ेगी, तुम्हें ज़मीन हमारे नाम लिखना ही होगा, चाहे तुम हंस के लिखो या रो कर, लेकिन ज़मीन हमारे नाम लिख दो। तुम चाहे खुशी से दो या फिर परेशानी में दो, लेकिन ये ज़मीन तुम्हें हमारे नाम लिखनी ही पड़ेगी। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है हरिहर काका और भाइयों के बीच हाथापाई। अब यहाँ पर जो बात है और बढ़ने लगी और हरिहर काका और भाइयों के बीच में हाथापाई होने लगी। हाथापाई का मतलब मारपीट तक वो लोग उतर आए। भाइयों ने काका के साथ मारपीट शुरू कर दिया। काका घर से निकल गांव की तरफ भागना चाहते थे। काका अपनी जान बचा करके घर से निकल करके गांव की तरफ भागना चाहते थे, लेकिन भाइयों ने काका को पकड़ लिया। भाइयों ने कस कर काका को पकड़ लिया। काका के विरोध करने पर भाई उन्हें मारने लगे। अब यहाँ पर जो भाई थे वो काका को मारने भी लगे। काका अकेले उनका मुकाबला नहीं कर पा रहे थे। काका कमज़ोर पड़ गए थे और तीनों ही भाई जो हैं वो उन्हें मार रहे थे। काका मदद के लिए चिल्लाने लगे। काका को अपने बचाव का कोई उपाय जब नहीं सूझा तो वो चिल्लाने लगे। भाइयों को याद आया कि काका का मुंह उन्हें पहले ही बंद करना चाहिए था। भाइयों को यहाँ पर अपनी गलती का एहसास हुआ कि इनके मुंह को पहले हमें बंद कर देना चाहिए, अब ये चिल्ला चिल्ला कर पूरे गांव को यहाँ इकट्ठा कर लेंगे। काका के मुंह में कपड़ा ठूसा गया। अब जल्दबाजी में काका के मुंह में कपड़ा ठूस दिया गया ताकि वो चिल्ला ना सके।
लेकिन तब तक काका की आवाज़ सुनकर गांव वाले दालान में आ गए। लेकिन तब तक गांव के लोगों तक काका की आवाज़ पहुंच गई और बहुत सारे गांव वाले काका के दालान में आ गए। ठाकुर बारी के समर्थकों ने यह बात महंत तक पहुंचा दी। कुछ ठाकुर बारी को सपोर्ट करने वाले जो लोग थे, उनके समर्थक थे, उन्होंने हरिहर काका के घर में जो कुछ भी घट रहा था ये सारी घटना की जानकारी महंत को भी दे दी। भाइयों और रिश्तेदारों ने गांव वालों से कहा कि ये उनके परिवार का मामला है। अब यहाँ पर भाइयों और रिश्तेदारों ने जैसे ही देखा कि गांव वाले वहाँ इकट्ठा हो गए हैं तो उन्होंने गांव वालों से यही कहा कि ये उनके परिवार का मामला है, इसीलिए गांव वालों को इसमें नहीं पड़ना चाहिए, इसीलिए गांव वालों का वहाँ पे कोई काम नहीं है और उन्हें वहाँ से चले जाना चाहिए। लेकिन तब तक पुलिस महंत लेकर वहाँ पहुँच गए। लेकिन महंत ने बहुत ही फुर्ती दिखाई और वो पुलिस को लेकर के हरिहर काका के घर पहुँच। तो आइए आगे देखते हैं। आगे है काका का बचाव। अब यहाँ पर काका को भाइयों से बचा लिया गया। क्या क्या किया पुलिस ने, आइए देखते हैं। पुलिस ने काका के घर की तलाशी ली, पूरे घर की तलाशी ली गई। इस बार काका और भी बदतर हालत में मिले। अब एक बार और तलाशी में काका को खोजा गया था। जब वो ठाकुर बारी के एक कमरे में बंद थे उस वक्त भी उनकी हालत खराब थी, लेकिन आज काका अपने ही घर से उससे भी ज़्यादा बुरी स्थिति में और बुरी हालत में मिले। काका ने बयान में भाइयों की क्रूरता के बारे में बताया। उनके भाई उनके साथ किस तरह का क्रूर व्यवहार कर रहे थे इसके बारे में काका ने सब कुछ बता दिया। काका ने कहा कि भाइयों ने जबरन कागजों पर उनके अंगूठे के निशान भी लिए। जिस तरह से महंत ने काका के साथ व्यवहार किया था, बिल्कुल वैसा ही व्यवहार आज हरिहर काका के अपने भाइयों ने उनके साथ किया है और जबरदस्ती उनसे कागजों में अंगूठे का निशान भी उन्होंने ले लिया था। भाइयों ने उन्हें खूब मारा पीटा भी है। मार पीट की बात भी काका ने पुलिस को बता दी। यदि पुलिस नहीं आती तो भाई उन्हें मार डालते। स्थिति यहाँ तक पहुंच जाती कि अगर पुलिस आकर के उन्हें नहीं बचाती तो आज शायद वो जिंदा भी नहीं रहते। काका के पूरे शरीर में जख्म के निशान थे। मारपीट के कारण काका का पूरा शरीर जख्मी हो गया था। काका घबराए हुए थे और कांप रहे थे। इस स्थिति के कारण वो बहुत घबरा गए थे और डर से कांप रहे थे। काका अचानक गिरकर बेहोश हो गए और इस सारी स्थिति को वो सहन नहीं कर पाए और गिरकर बेहोश हो गए। मुंह पर पानी के छींटे देने पर उन्हें होश आया। सभी ने उनके मुंह पर पानी के छींटे दिए, तब जाकर के उन्हें होश आया। भाई और भतीजे पुलिस को देखकर भाग गए थे। भाई और भाई के जो बेटे थे वो पहले ही पुलिस को आया हुआ देखकर भाग गए। काका के दो रिश्तेदारों को पुलिस ने पकड़ लिया। वहां मौजूद दो रिश्तेदारों को पुलिस ने गिरफ्तार किया और बाकी के रिश्तेदार फरार थे, मतलब बाकी के रिश्तेदार भी वहां से भाग चुके। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है इस घटना के बाद हरिहर काका की स्थिति। अब ये जो घटना उनके घर में घटी थी, इसके बाद अब हरिहर काका की क्या स्थिति थी।
काका के साथ घटी यह अंतिम घटना थी। अब काका के साथ कुछ दिनों पहले से ही बहुत बुरा हो रहा था और ये घटना अंतिम घटना थी जो उनके साथ घटी थी। इसके बाद काका परिवार से अलग रहने लगे। इस घटना के बाद काका ने ये तय किया कि वो परिवार से अलग रहेंगे। काका की सुरक्षा के लिए राइफलधारी चार पुलिस के जवान उन्हें मिले। अब पुलिस ने भी काका की स्थिति को देखा और उनकी सुरक्षा को देखते हुए चार पुलिस कर्मियों को, चार पुलिस के जवानों को उनकी सुरक्षा के लिए तैनात कर दिया गया और उनके हाथ में राइफल भी पकड़ा दी। काका के अकेले रहने पर भाइयों को चिंता होने लगी। अब जब काका अकेले रहने लगे तब भी भाइयों को चिंता हो रही थी। क्या चिंता हो रही थी, आइए देखते हैं। कहीं अकेला पाकर महंत काका को फिर से अपने साथ न ले जाएं। अब उन्हें अपने भाई की चिंता नहीं थी, बल्कि उन्हें ये चिंता थी कि महंत इस मौके का फायदा उठाते हुए कहीं काका को फिर से अपने साथ ठाकुरबारी ना ले जाए। महंत को भी काका की चिंता सता रही थी और दूसरी तरफ महंत भी काका को लेकर के चिंतित थे। उनकी चिंता क्या थी, कहीं काका के भाई उन्हें अकेला पाकर उन्हें ना पकड़ लें। और उनकी चिंता ये थी कि काका अब अकेले रह रहे हैं, कहीं भाई उसका फायदा ना उठाएं और उन्हें पकड़ न लें और अपनी मनमर्जी उनसे करवा न लें। काका की सुरक्षा का इंतजाम। अब ये जो काका को पुलिस की सुरक्षा मिली थी, इसके पीछे किसका हाथ था, किसने ये सारा काम करवाया था, आइए देखते हैं। काका ने घटना के बाद पुलिस से अपनी सुरक्षा की मांग की। इस घटना को देखते हुए काका ने खुद भी पुलिस से ये मांग की थी कि उन्हें पुलिस सुरक्षा दी जाए, क्योंकि उनकी जान को उनके भाइयों से और महंत से खतरा हो सकता है। महंत के डर से भाइयों ने भी पैसे खर्च कर काका के लिए पुलिस सुरक्षा का इंतजाम किया। और वहीं दूसरी तरफ भाइयों को ये भी डर था कि महंत कहीं फिर से काका को अपने साथ न ले जाएं, इसीलिए उन्होंने भी बिना काका की जानकारी के पैसे दे करके पुलिस सुरक्षा का इंतजाम करवा दिया था। महंत ने भी अपनी पैरवी लगाकर काका की सुरक्षा के लिए पुलिस को तैयार। अब महंत को भी ये डर था कि काका के भाई जो हैं काका को अकेला पा करके जमीन फिर से अपने नाम ना करवा लें, इसीलिए उन्होंने भी अपनी पैरवी लगाई। पैरवी का मतलब है जो बड़े-बड़े लोगों से उनकी जान पहचान थी उस चीज़ का फायदा उठाया और काका के लिए सुरक्षा का इंतजाम करवाया। महंत और भाइयों के कारण ही गांव में काका की सुरक्षा में चार जवान लगाए गए। इस तरह से देखा जाए तो महंत और भाइयों की ये जो कोशिश थी उसके कारण ही इतनी जल्दी पुलिस मान गई और काका की सुरक्षा में चार जवान जो है वहां तैनात कर दिए। तो आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है सुरक्षा में रहने के दौरान काका के साथ महंत और भाइयों का व्यवहार। अब काका परिवार से अलग रह रहे थे, इस स्थिति में महंत और भाइयों का काका के साथ कैसा व्यवहार था। काका अब पूरी सुरक्षा में अपना जीवन बिता रहे थे। अब काका जो है पुलिस की सुरक्षा में अपना जीवन बिता रहे थे। महंत और भाई सतर्क थे कि काका के साथ कोई भी जोर जबरदस्ती ना करे। महंत यही चाहते थे कि भाई जो हैं वो काका से ना मिले और भाई ये चाहते थे कि काका के साथ महंत का कोई रिश्ता ना बने। महंत और तीनों भाई काका के साथ सद्भाव और मधुर व्यवहार दिखा रहे थे। महंत और तीनों भाइयों को जब भी काका से मिलने का मौका मिलता तो काका के साथ उनका व्यवहार बहुत ही अच्छा रहता। दोनों ही काका का ध्यान अपनी अपनी ओर खींचना चाहते थे। दोनों यही चाहते थे कि काका पुरानी बातों को भूल करके फिर से उनके साथ अपना संबंध जोड़ लें। अब यहाँ पर एक और नई चीज़ होती है, वो क्या है? स्वार्थी नेताजी का प्रस्ताव। अब एक नेताजी थे, उन्होंने क्या ऐसा प्रस्ताव हरिहर काका के सामने रखा था, आइए देखते हैं। उसी गांव में एक नेताजी भी हैं, वे नौकरी या खेती नहीं करते हैं। वो, वो किसी तरह की ना तो नौकरी करते थे और ना ही वो खेती बाड़ी करते थे। फिर भी हमेशा मौज मस्ती में रहते थे, लेकिन उन्हें जीवन में कोई कष्ट नहीं था, बहुत ही आराम से वो अपना जीवन बिता रहे थे। मौका मिलते ही राजनीति करने पहुंच जाते और कोई भी ऐसी स्थिति गांव में होती तो वो अपना नेता वाला रूप धारण कर लेते और वहां पर राजनीति करने पहुंच जाते। उनका ध्यान भी हरिहर काका की ओर जाता है। अब यहाँ पर हरिहर काका के घर में जो कुछ भी घट रहा था उस चीज़ की जानकारी जब उन्हें मिली तो वो भी वहां पहुंच गए। कुछ सम्मानित लोगों को लेकर काका के पास पहुंचे। गांव के कुछ सम्मानित लोगों के साथ वो हरिहर काका से मिलने पहुंच गए। काका के सामने उन्होंने एक प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव का मतलब है प्रपोजल। काका के सामने उन्होंने एक प्रस्ताव रखा। अब ये प्रस्ताव क्या था, आइए देखते हैं। नेताजी का प्रस्ताव और काका का जवाब। अब नेताजी ने क्या प्रस्ताव रखा और काका ने क्या जवाब दिया। काका की जमीन में हरिहर उच्च विद्यालय खोलने का प्रस्ताव। अब उन्होंने ये प्रस्ताव रखा कि आपकी जो पंद्रह बीघे जमीन है उसमें हरिहर उच्च विद्यालय खोला जा सकता है। इससे काका का नाम अमर हो जाएगा और इस काम से काका का नाम जो है बिल्कुल अमर हो जाएगा। जमीन का सही उपयोग होगा। इस तरह से विद्यालय शुरू करने से इस जमीन का सही उपयोग होगा और साथ ही साथ गांव का विकास भी होगा। काका ने नेताजी के प्रस्ताव को ठुकरा दिया। काका ने साफ मना कर दिया। नेताजी को निराश होकर लौटना पड़ा। नेताजी के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था, वो निराश होकर के लौट गए। इसके बाद है गांव में केवल एक ही चर्चा। अब पूरे गांव में सिर्फ एक ही बात को लेकर के चर्चा हो रही थी। वो क्या बात थी? आजकल गांव में चर्चा का केंद्र है हरिहर काका। सिर्फ हरिहर काका की बात हो रही थी, लोग बस उनकी चर्चा ही कर रहे थे। जो कुछ भी हरिहर काका के घर में घटा था लोग बस उसी के बारे में बातें कर रहे थे। वैसे गांव में छोटी बड़ी घटनाएं भी घट रही थी। रोज ही गांव में कोई ना कोई घटना घट रही थी, लेकिन हरिहर काका वाली घटना के आगे उनका कोई महत्व नहीं था। लेकिन ये छोटी मोटी घटनाओं पर लोग ध्यान भी नहीं दे रहे थे। उनके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था हरिहर काका के घर में घटने वाली घटना, और इसी के बारे में लोग बात कर रहे थे। लोग हरिहर काका के लिए चिंतित थे। हरिहर काका की आज जो स्थिति थी उसको देख करके लोग चिंतित थे। महंत और भाइयों ने काका के अंगूठे का निशान कागज़ पर ले लिया था। अब महंत भी और भाइयों ने भी अपने अपने तरीके से काका के अंगूठे का निशान अपने अपने कागज़ों में ले लिया था। इसके खिलाफ काका ने अपना बयान दर्ज करवा दिया था। हालांकि दोनों के खिलाफ ही काका ने पुलिस में बयान भी दर्ज करवा दिया था और महंत के खिलाफ उन्होंने कोर्ट में मुकदमा भी दायर कर दिया था। काका अपनी जमीन का उत्तराधिकारी किसी को भी नहीं मानते थे। हरिहर काका ने ये साफ कर दिया था कि उनके जमीन का जो उत्तराधिकारी है, मतलब उनके बाद जमीन किसे मिलने वाली है, इसके बारे में काका ने कभी भी नहीं कहा था। लोगों में बहस है कि महंत और भाई दोनों के पास अंगूठे के निशान वाला कागज है। अब लोगों को इस बात की चिंता थी कि महंत और भाई जो हैं दोनों के पास काका के अंगूठे के निशान लगा हुआ कागज है।
काका की मृत्यु के बाद ज़मीन का हकदार कौन होगा? और काका की मृत्यु के बाद दोनों ही इस बात का दावा कर सकते हैं कि काका की ज़मीन जो है उनकी है। इसी चीज़ का और इस बात की लोगों को चिंता थी कि आखिर ये काका की ज़मीन किसके नाम जाएगी। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है, गांव में तरह तरह की अफवाहें उड़ने लगी। अब गांव में भी तरह तरह की बातें जो है यहाँ वहाँ फैलने लगी। क्या बातें थी, आइए देखते हैं। महंत, साधु संत और काका के भाई कुछ भी कहते तो यह एक बड़ी खबर बन जाती। सभी की जो नज़र थी वो महंत, साधु संत और काका के भाइयों पर थी। ये लोग कोई भी बात अगर हरिहर काका या उस जमीन के सिलसिले में कहते तो इस बात को जो लोग हैं वो एक बड़ी खबर बना देते। अब यहाँ पर और किस किस बात की अफवाह उड़ रही थी, आइए देखते हैं। एक खबर यह आई कि महंत और काका के भाई बहुत अफसोस कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक बात और सुनने में आई कि महंत और काका के जो भाई हैं वो किसी बात को लेकर के बहुत ही अफसोस कर रहे हैं। क्या बात थी वो? काका से अंगूठे का निशान लेकर उन्हें तुरंत ही मार डालना चाहिए था। ऐसा बोला जा रहा था कि महंत और काका के भाई ये सोच रहे हैं कि अगर वे काका के अंगूठे का निशान लगवाकर तुरंत ही उन्हें मार डालते तो अच्छा रहता। ऐसा करने पर आज बात इतनी ज्यादा नहीं बढ़ती। हरिहर काका के मर जाने के बाद ये जो आज बात यहाँ तक पहुँच गई है, इतना सारा कुछ आगे नहीं होता, बात वहीं खत्म हो जाती। दूसरी खबर यह आती है कि काका के मरने के बाद उनके शरीर को अग्नि देने के लिए भी महंत और भाइयों में लड़ाई होगी। दूसरी खबर यह भी आ रही है कि महंत और भाई जो हैं काका की मृत्यु के बाद उनके शरीर के अंतिम क्रियाकर्म के लिए भी लड़ने वाले हैं। दोनों ही अपने अपने तरीके से ये दावा कर रहे हैं कि काका के मरने के बाद वो ही उनके शरीर को अग्नि देंगे। काका की अंतिम क्रिया के लिए महंत और भाइयों में भयंकर लड़ाई हो सकती है। गांव वाले ये भी सोच रहे थे कि काका की अंतिम क्रिया जब होगी उस समय महंत और भाइयों में बहुत ज़्यादा लड़ाई हो सकती है। आइए देखते हैं और किस तरह की अफवाहें गांव में उड़ रही थी। अब इसके बाद है तीसरी खबर है कि तीनों भाई काका की ज़मीन पर कब्जा करने की तैयारी कर चुके थे। और ये भी खबर आ रही थी कि कुछ न कुछ भाइयों ने ऐसा किया है जिससे कि वो जल्दी ही काका की ज़मीन पर कब्जा कर लेंगे। अब वो क्या कर रहे थे, इसके लिए भाइयों ने इलाके के मशहूर डाकू बुटन सिंह से बात पक्की कर ली है। उस इलाके का एक मशहूर डाकू था जिसका नाम था बुटन सिंह। इससे भाइयों ने हाथ मिला लिया है, इसे अपने साथ कर लिया है और इसी की सहायता से शायद वो काका की ज़मीन को अपने कब्जे में करने वाले हैं। इस कार्य के पूरा होने पर पंद्रह बीघे ज़मीन में से पाँच बीघा बुटन सिंह को मिल जाएगा। और ये भी बात तय हो चुकी है कि जैसे ही काम पूरा होगा, काका की ज़मीन भाइयों के नाम जैसे ही हो जाएगी, पंद्रह बीघे ज़मीन में से पाँच बीघा ज़मीन बुटन सिंह को काका के भाई दे देंगे। गांव के दो तीन मामले पहले भी बुटन सिंह ने निपटाए हैं। गांव के लोग अच्छी तरह जानते हैं कि गांव में पहले भी इस तरह के लड़ाई झगड़े परिवार में हुए हैं और उस तरह के मामलों को निपटाने के लिए, खत्म करने के लिए बुटन सिंह की सहायता ली गई है। पूरा इलाका बुटन सिंह से डरता था। क्योंकि बुटन सिंह एक डाकू था, इसीलिए सभी लोग इस डाकू से डरते थे। अब चौथी खबर यह है कि महंत जी ने यह बड़ा निर्णय ले लिया है। अब यहाँ पर एक और खबर थी जो अफवाह की तरह लोगों के बीच में उड़ रही थी वो थी कि महंत जी ने किसी बात को लेकर के पहले ही फैसला या निर्णय ले लिया है। वो कौन सी बात है? हरिहर काका की मृत्यु हो जाने के बाद, जब हरिहर काका की मृत्यु हो जाएगी, पूरी विधि से काका की अंतिम क्रिया वही करेंगे। और उन्होंने यह ऐलान कर दिया है कि हरिहर काका के मरने के बाद उनके शरीर की अंतिम क्रिया वही करेंगे। देश के हर कोने से साधुओं और नागाओं को बुलाया जाएगा और देश के हर कोने से जो महंत हैं वो बड़े-बड़े साधुओं को और नागाओं को, नागाज जो हैं वो भी एक तरह के साधु होते हैं, उन सभी को इस अंतिम क्रिया में यहाँ बुलाया जाएगा। तो ये सारी बातें पूरे गांव में एक चर्चा का विषय बनी हुई थी। लोग इन सारी बातों पर चर्चा कर रहे थे। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद है पूरे गांव में आतंक का माहौल। पूरा गांव जो है वो डरा हुआ था। सभी लोग आने वाले समय के बारे में सोच करके डर रहे थे। हर दिन इस तरह की भयानक खबरें आ रही थी। हर दिन कोई ना कोई इस तरह की भयानक बातें सामने आ रही थी। गांव में डर और आतंक का माहौल बना हुआ था। सभी लोग डरे हुए थे। सभी सोच रहे थे कि जिस दिन काका की मृत्यु होगी उस दिन क्या हो, जिस दिन काका सच में मर जाएंगे उस दिन पता नहीं गांव की क्या स्थिति होने वाली है। महंत और भाइयों के कारण गांव में भयानक स्थिति पैदा हो जाएगी और महंत और भाइयों के बीच में एक इस तरह की लड़ाई छिड़ जाएगी जिसके कारण पूरे गांव में एक भयानक स्थिति का सामना लोगों को करना पड़ेगा। महंत और भाइयों के बीच की लड़ाई कोई छोटी मोटी लड़ाई नहीं। यहाँ पर महंत और भाई दोनों ही पीछे हटने के लिए तैयार नहीं होंगे और ये जो लड़ाई है ये कोई छोटी मोटी लड़ाई होने वाली नहीं है। पूरा गांव इस लड़ाई से प्रभावित हो जाएगा। इस लड़ाई का असर पूरे गांव पर पड़ने वाला है। लोगों के अंदर भय भी है और वे उस दिन का इंतज़ार भी कर रहे हैं। कुछ लोग अंदर से डरे हुए हैं कि जब ये दिन आएगा तो पता नहीं क्या होगा, लेकिन कहीं ना कहीं उनके मन में उस दिन का इंतज़ार भी है और वो देखना चाहते हैं कि आखिर इस चीज़ का फैसला कैसे किया जाएगा। इस भयानक स्थिति को किसी भी हाल में टाला नहीं जा सकता। उन्हें पता है कि समय के साथ हरिहर काका की मृत्यु अवश्य होगी और एक न एक दिन ये भयानक स्थिति जो है गांव में ज़रूर आएगी। इस स्थिति को टाला नहीं जा सकता। कभी न कभी यह दिन अवश्य ही आएगा और ये दिन कभी न कभी ज़रूर देखने को मिलेगा। तो आइए आगे देखते हैं। अब इसके बाद है हरिहर काका का मौन। यहाँ पर हरिहर काका जो है वो किसी से कोई बात नहीं कर रहे हैं, उन्होंने बिल्कुल चुप्पी साध ली है। हरिहर काका बिल्कुल चुप हो गए हैं। वे अपने जीवन के बचे हुए दिन काट रहे हैं। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे कि जीवन के जो बचे हुए दिन हैं बस वो उन्हें किसी तरह बिताना चाहते हैं। अपने लिए एक नौकर रख लिया, अपनी सेवा के लिए उन्होंने एक नौकर रख लिया है। नौकर खाना बनाता और खिलाता है। नौकर खाना बनाता है और हरिहर काका को खिलाता है। काका की ज़मीन में भी अच्छी फसल होती है। काका के पास जो 15 बीघे ज़मीन है उसमें बहुत अच्छी फसल हो रही है। काका चाहें तो इतने में अच्छे से अपनी ज़िंदगी बिता सकते हैं। लोग ये भी सोच रहे हैं कि अगर काका चाहें तो इतनी ज़मीन उनके लिए काफ़ी है और इस ज़मीन से आने वाली जो आमदनी है उससे वो बहुत अच्छे से अपनी ज़िंदगी बिता सकते हैं। लेकिन काका अब गूंगेपन का शिकार हो गए हैं। लेकिन काका कहीं ना कहीं गूंगेपन का शिकार होते नज़र आ रहे हैं। वो किसी से कोई भी बात नहीं कर रहे।
किसी भी बात का जवाब वो किसी को नहीं देते, चाहे कोई कुछ भी पूछ ले वो बिल्कुल चुप रहते हैं। काका बस खुली आंखों से आकाश को देखते रहते। काका किसी से बात नहीं करते, बस वो आकाश की तरफ देखते रहते हैं। काका की सुरक्षा में तैनात जवान काका के पैसों पर मौज मस्ती कर रहे हैं और जो चार जवान वहां पर तैनात हैं वो किसी न किसी चीज़ की मांग काका से करते रहते हैं और काका जो हैं उनकी इन मांगों को पूरा करते रहते हैं। काका के पैसों पर वो बहुत ज़्यादा वहाँ मौज मस्ती कर रहे हैं, खा पी रहे हैं। काका के धन का उपभोग वे स्वयं नहीं कर पाए। अब काका के पास जो भी धन है उस धन का उपयोग या प्रयोग वो स्वयं के लिए नहीं कर रहे हैं, बल्कि उस धन का उपयोग कोई और कर रहा है और वो कोई नहीं बल्कि वो चार जवान हैं जो इनकी सुरक्षा में वहाँ लगाए गए हैं। ऐसा लगता है जैसे काका केवल अपनी मृत्यु का इंतज़ार कर रहे हैं और काका को देखकर बस ऐसा ही लगता है कि जैसे वो अपने मरने का इंतज़ार कर। तो इस तरह से हरिहर काका की ये जो कहानी है यहाँ ख़त्म होती है। इस Flow Chart के माध्यम से आप इस पूरे पाठ को बहुत अच्छे से याद रख सकेंगे। इसी तरह के वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।